और इस वक्त एक और एहम ख़बर आपको बताएं, गुर्जरात के बाद तूफानी हवाई राजस्तान भी पहुँच गई है और इसका असर भी अब दिखने लगा है तूफान भी पाद जोई के वज़े से बाद मेर में भारी बारिश लगातार जा री हो जिसकी वज़े से काई लाकों में पानी तक भी भर गया है तो वहीं तूफान की वज़े से कलित पेड गिर चुके हैं, बिजली के खपने उखर गए हैं, बाडमेर में 5000 लोगों को सुरक्षि जगाह पर पहुंचा दिया गया है, तूफान की वज़े से बाडमेर जालोर में अगले कुछ घंटे के लिए रेड अलर्ट भी जारी कर दि गए हैं, तो वहीं जोटपो युनिवर्सिटी की सभी परिक्षाय रद कर दी गई हैं, इसके अलावा आपको बताएं, कोचिंग, जिम, परिट अंसल, दो दिनों के लिए आप बंद रहने वाले हैं, ये बड़ी खबर है, पहले गुजरात में भी पॉर्जोई का असर दे से लोगों को शिफ्ट कर दिया गया है और लगातार किया भी जा रहा है, बाड़मेर की अगर बात करें तो भारी पानी यहां पर देखे सडकों पर कैसे भर गया है, जो तस्वीर इस वक्त आपके टीवी स्क्रीट पर हम आपको दिखा रहें, वो बाड़मेर की हैं, लोग को चलना यहां पर मुश्किल हो चुका है, बैसे में वो लोग सोचिये, जो आसपास घर रहे होंगे, इसलिए उन्हें समय रहते पहले ही शिफ्ट कर दिया गया था, अब बड़ी खबर यह है कि तूफान का खतरा अभी भी राजिस्तान में टला नहीं है, तूफान का खतर यह तूफान के आज है, वो रारिस्तान तक भी पहुँच चुकी है